Hello friends, welcome back to Pretty corner. और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि हमें भद्रपद यानी कि भादो मास में जो Teej आती है, hartalika Teej, उसकी पूजा के लिए हमें क्या-क्या सामग्री चाहिएगी। तो मैं आपको डिटेल में सारी चीज़ें बताऊंगी और हमें क्या-क्या आवश्यक सामग्री होगी जो हमें लगेगी उसकी बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले ये देखिए, मैंने यहाँ पे ये ले ली है हल्दी। तो माता पार्वती को हल्दी लगाने के लिए हमें हल्दी चाहिएगी। अब यहाँ मैंने ये चंदन लिया है, आप सफ़ेद या पीला कोई भी चंदन ले सकते हैं। और अब इसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है ये कलावा या मोली भी कहते हैं इसे, तो कलावा या मोली ले लेंगे। अब यहाँ पे मैंने ये जनेऊ लिए हैं और जनेऊ मैं दो ले रही हूँ, एक गणेश भगवान के लिए और एक शिव भगवान के लिए। थोड़ा सा हमें कपूर आरती के लिए कपूर चाहिएगा, थोड़ा सा हम इत्र लेंगे हमारे भगवान जी को लगाने के लिए। और यहाँ पे ये मैंने काले चने लिए हैं, भिगो दिए थे, आपको भीगे हुए लेने हैं, इन्हीं से हम कथा भी सुनेंगे, तो आपको ये एक दिन पहले ही भिगो देने हैं। और ये देखिए, ये हमने लिए हैं चावल, साबुत चावल लेंगे और चावल थोड़े से ज़्यादा ही लीजिएगा आप क्वांटिटी में। और ये हमने यहाँ पे गंगा जल लिया है, तो इस तरीके से हम गंगा जल ले लेंगे यहाँ पर। और ये मैंने लिया है देसी घी का दीपक, और आप चाहें तो तिल के तेल का दीपक भी ले सकते हैं। और यहाँ पे ये मैंने ले ली है रोली और चावल तिलक के लिए। और ये मैंने कुछ पताशे लिए हैं, तो हम ये पताशे भी ले लेंगे। और अब हम ये ले लेंगे माचिस। और एक थाल और हमने तैयार करनी है जिसमें हमें जो है अपने फल वगैरह फूल वगैरह रखने हैं। तो ये देखिए, इसमें जो है मैंने ये सबसे पहले पांच लिए हैं पल्लव, तो आप आम के भी ले सकते हैं या अशोक के ले सकते हैं। और ये मैंने लिया है बेलपत्र, आप ग्यारह इक्कीस किसी भी गिनती में ले सकते हैं। और ये धतूरा है, भगवान शिव को जो जो प्रिय चीज़ें होती हैं वो ली हैं। गौरा माता के लिए यहाँ मैंने फूल लिए हैं, लाल गुलाबी सफ़ेद फूल शिव भगवान के लिए, आंकड़े के। और ये देखिए भांग ले ली है मैंने, जो भी मुझे अपने आसपास मिली चीज़ें वो मैंने एकत्रित कर ली हैं। ये मैंने फूल माला ली है भगवान जी के लिए और ये धतूरा लिया है। और ये लाल फूल मैं गणेश भगवान को चढ़ाऊंगी, माता गौरा को चढ़ाऊंगी। तो इस तरीके से आपको जो भी चीज़ें मिले आसानी से अपने आसपास, तो आप वो सारी इकट्ठी कर लीजिएगा। और अगर कोई चीज़ नहीं मिलती है तो कोई बात नहीं, आपको जो अच्छे से मिल जाए आप उसी से पूजा कर सकते हैं। और ये देखिए, सबसे ज़रूरी चीज़ होती है ये मिट्टी के हमें गौरी शंकर बनाने होते हैं और गणेश जी बनाने होते हैं। इसकी वीडियो चैनल पर भी है, आप जाके ज़रूर देखिएगा। तो हम ये मिट्टी से इस तरीके से शिव परिवार बनाएंगे। और ये भोग में मैंने मोदक लिए हैं और यहाँ पे ये मैंने जो है लड्डू बनाए हैं घर पर ही, ये लिए हैं मैंने। आप घर पर गुंजिया वगैरह भी बना सकते हैं, पूड़े भी बना सकते हैं। अब हम एक नारियल लेंगे, पानी वाला नारियल लेना है आपको अपने जो है भगवान जी को चढ़ाने के लिए। और ये मैंने सुहाग का सामान लिया है, सोलह चीज़ें ली हैं मैंने। और माता रानी की चुनरी ज़रूर लीजिएगा आप। और अगर आप सोलह नहीं लेना चाहते चीज़ें तो कोई बात नहीं, आप बेसिक चार पांच चीज़ें तो ज़रूर लें। और सोलह सुहाग की चीज़ें क्या होती हैं उसकी वीडियो मैंने डाल रखी है चैनल पे, आप वो भी जाके देख सकते हैं कि हमें सोलह चीज़ें कौन सी लेनी होती है सुहाग के लिए। और अब ये हमने फल ले लिए हैं, तो इस तरीके से आप पाँच फल ले लीजिए या ग्यारह ले लीजिए, और अलग-अलग फल भी ले सकते हैं आप, एक ही तरह के फल भी ले सकते हैं। तो जो भी आपको आसानी से मिल जाए आप वो फल ले लीजिएगा।
और अब आप चौकी पे बिछाने के लिए या तो पीला कपड़ा ले लीजिएगा या लाल ले लीजिएगा या सफ़ेद ले लीजिएगा, तीनों में से आप कोई भी ले सकते हैं। यहाँ पे हमें दो लोटे चाहिएंगे, एक में हम कथा सुनेंगे उसका जल और एक हम जो दीप कलश बनाएंगे उसके लिए। और यहाँ पे ये मैंने साड़ी रखी है निकाल के, और ये केले का पत्ता अगर आपको ये मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। आपको अपने मंडप सजाने के लिए केले का पत्ता ज़रूर लेना चाहिए अगर मिल जाता है तो, नहीं मिलता तो कोई बात नहीं, लेकिन कोशिश कीजिएगा अगर मिल जाए तो बहुत अच्छा रहता है hartalika Teej व्रत के लिए। तो ये कुछ सामग्री थी जो हमें hartalika Teej व्रत में लगेगी और इसकी पूजा विधि, इसकी कथा, उन सब की वीडियो भी आपको चैनल पर मिल जाएगी, आप जाके ज़रूर देखिएगा। और अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।